नमस्कार दोस्तों, आज हम इस पौधे के साथ हैं और यह पौधा शायद आप लोगों ने देखा भी हो और बहुत सारे भाई बहनों ने नहीं भी देखा होगा। इस पौधे का नाम मेहंदी है दोस्तों। मेहंदी के पौधे में अनेक स्वास्थ्य वर्धक गुण पाए जाते हैं और यह कई घरेलू उपचार में भी काम आता है। मेहंदी को कई देशों में हाथों व पैरों में लगाने का श्रृंगार भी माना जाता है। मेहंदी केवल सजावट में ही नहीं, बल्कि कई घरेलू उपचार में भी उपयोग में आ सकता है। इनके पत्ते आप देख पा रहे हैं। अगर आपके बालों में सफ़ेदी आ गई है तो यह मेहंदी आपके बालों को पोषण दे सकता है और आप इसका उपयोग कर अपने बालों को एक नया लुक दे सकते हैं। आयुर्वेदिक मत अनुसार जिन लोगों को बुखार है, उनको मेहंदी के ताज़े पत्तों को पीसकर हाथ व पैरों में बाँध लेनी चाहिए। मेहंदी में कुछ प्रभावी तत्व पाए जाते हैं, जो कई प्रकार के बैक्टीरिया व फंगस में लड़ने में मदद भी करते हैं। यदि आपके शरीर में कहीं घाव, संक्रमण हो जाए तो आप मेहंदी के ताज़े पत्तों को पीस लें, फिर आप उस जगह पे लगा सकते हैं। पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली के अनुसार यदि मेहंदी के पौधों का रस निकाल कर इसके बीजों का सेवन किया जाए तो सिर दर्द व उच्च रक्तचाप में बहुत मदद मिलेगी। इनके इन ताज़े पत्तों को आप पीस लें और ताज़े पत्ते भी आप अपने सिर पे लगा सकते हैं। घुटने व जोड़ों के अगर दर्द हैं तो अरंडी और मेहंदी के बराबर पत्ते ले लें और इस तरीके से पीस लें और थोड़ा गर्म कर लें और उस दर्द वाली जगह पर गर्म करके बाँध दें। आपका दर्द पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। सिर दर्द में भी मेहंदी का इस तरह से पीस लें और उसका लेप लगाएँ सिर सिर पे, क्योंकि इसका स्वभाव बहुत ठंडा होता है मेहंदी का और वह आपके सिर के दर्द को पूरी तरह से ख़त्म कर देगा। इसके अलावा आप मेहंदी के ताज़े पत्तों को तोड़ लें और फिर उसे रात भर पानी में भिगो दें। सुबह उठकर छान कर पी लें, आपको बहुत आराम मिलेगा। दोस्तों, मैंने ये कुछ मेहंदी के पत्ते पिसवाए हैं और आप देखिएगा कि ये कुछ ही मिनट में कलर छोड़ने लगेंगे। पहले हम लोग इसी तरीके से मेहंदी के पत्तों को पीस कर लगाया करते थे। पीसते पीसते ही सारा हाथ कलर से भर जाता था और कुछ बनाने लायक बचता भी नहीं था डिज़ाइन। तो ये दोस्तों, ये हर्बल मेहंदी बिल्कुल नेचुरल तरीके से और आप इसका उपयोग कर सकते हैं। जिनके घर में मेहंदी का पौधा नहीं है, वो डंठल से भी इसका रोपण कर सकते हैं, लगा सकते हैं। डंठल ही इसका उगता है। इसमें छोटे-छोटे दाने भी होते हैं दोस्तों, लेकिन अभी इसमें दाने नहीं आए थे। आप देख पा रहे हैं कि मेरा हाथ कलर आ रहा है। अभी कुछ ही सेकंड पहले मैंने मेहंदी को छुआ था। तो ये मेहंदी बहुत ही गुणकारी और बिल्कुल नेचुरल है, कच्चा मेहंदी। आपको इसका पाउडर भी मार्केट में मिल जाएगा और इसका पेस्ट भी मार्केट में मिलता है लगाने के लिए। वैसे आजकल बालों के उपयोग के लिए पाउडर ही मार्केट में मिलता है, उसमें कुछ नींबू वगैरह के रस डालकर और मेहंदी का उपयोग किया जा सकता है। दोस्तों, ये थी मेरी आज की मेहंदी के विषय में जानकारी। वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।